Hello everyone, welcome to my channel logic pathshala. तो चलिए शुरू करते हैं आज एक नया टॉपिक। देखिए आज हमें क्या करना है, cabinet ministers के बारे में हम पढ़ेंगे, because आपको पता है कि बहुत ज़्यादा एग्जाम में कैबिनेट मिनिस्टर से भी क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं और हमें इसको याद करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान टेक्निक के साथ कि हम इसको कैसे ध्यान कर सकते हैं, कैसे याद कर सकते हैं, सो वो सारी के सारी ट्रिक आज जो है वो हम यहाँ पर इस वीडियो में कंप्लीट करने वाली हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को शुरू से अंत तक कंप्लीट देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। एंड अगर आपको ये ट्रिक्स हमारी अच्छी लगी और आपको वीडियो पसंद आए देन प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा, एंड ऑल्सो सब्सक्राइब करें चैनल को। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो। एंड द फर्स्ट हमारे पास देखिए मिनिस्ट्री में कौन है, राजनाथ सिंह। मैंने आपके लिए साइड में सारी ही पिक्चर्स लगाई हुई हैं ताकि आप पिक्चर्स के साथ साथ सब चीज़ों को ध्यान कर सको, क्योंकि देखो पिक्चर्स से समझना बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। चलो सबसे पहले बात कर लो राजनाथ सिंह की। तो भाई सभी लोग इनके बारे में जानते हैं। इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी रक्षा मंत्रालय। अब देखो वैसे तो सबको ये याद होगा, लेकिन चलो फिर भी हम यहाँ पर एक ट्रिक देख लेते हैं कैसे हम इसको ध्यान करें। देखो भाई हमारे जो रक्षा मंत्रालय है, अब भाई हमें अगर हमारी इंडिया पे किसी का राज अगर हम चाहते हैं कि ना चले तो हमें अपनी रक्षा चाहिए, हमें अपनी रक्षा करनी पड़ेगी, यानी हमें अपनी जो आर्मी उसको स्ट्रांग बनाना होगा। तो यहीं से आप ध्यान रख लोगे राज से क्या हो जाएगा, रक्षा। कि अगर इंडिया पे जैसे ब्रिटिशर्स ने राज किया था उस टाइम पे हमारी जो रक्षा मंत्रालय आप कह लो या फिर आप में आर्मी इतनी स्ट्रांग नहीं थी, लेकिन आज की तो स्ट्रांग है, तो कोई भी यहाँ पर राज नहीं कर सकता। तो राज नहीं से राजनाथ सिंह हो जाएगा, ठीक है। आई होप सो फर्स्ट वाली मिनिस्ट्री अच्छे से ध्यान हो गई होगी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। वैसे तो देखो ये मिनिस्ट्री भी आप लोग कभी भी नहीं भूल पाओगे, कौन सी है, अमित शाह की। एंड अमित शाह के पास मिनिस्ट्री कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, यानी बोले तो गृह मंत्रालय है इनके पास। अब देखो यहाँ पर अगर आप सोचो कि ट्रिक मैं आपको बता दूँ तो थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान भी रखो। चलो कोई नहीं, फिर भी मैं इसकी ट्रिक बता देती हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक है। देखो क्या है, शाह से आपको क्या ध्यान रखना है, शाहजहां। शाहजहां कौन थे, राजा थे। अब आप अपने घर में कैसे रहते हो, राजा की तरह रहते हो ना, ऐसा तो नहीं है ना कि राजा की तरह नहीं यहाँ पे आपको घर में आपसे काम करवाया जा रहा है नौकरों की तरह, ऐसा तो नहीं होता भाई, हर कोई अपने घर में राजा की तरह रहता है। तो घर से क्या हो जाएगा, होम, होम यानी होम अफेयर्स, और हम घर में अपने राजा की तरह रहते हैं, इसका मतलब क्या हो गया, शाहजहां। शाहजहां राजा थे, देन क्या हो जाएगा, अमित शाह हो जाएगा। तो देखो आप ऐसे ही छोटे छोटे ट्रिक्स खुद भी बना सकते हो और उनसे चीज़ों को ध्यान कर सकते हो। आगे देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्या है, डी वी सर्वानंद गौड़ा। तो डी वी सर्वानंद गौड़ा जी के पास कौन सी मिनिस्ट्री है, ministry of chemical and fertilizers यानी रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय। अब इसे कैसे ध्यान रखना है, देखो गौड़ा से आप ध्यान रखो गोडाउन, गोडाउन होता है ना जहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ों को स्टोर करके रखते हैं, तो भाई उस गोडाउन में हमने केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स को स्टोर करके रख रखा है। आप ऐसे ध्यान रख सकते हो। एक तो trick देखो ये है, दूसरी भी बता देती हूँ कि घोड़ा से ध्यान रख लो, घोड़ा घोड़ा आपकी घास को ना चरे, तो इसके लिए आप वहाँ पे क्या डाल दोगे, उस पर केमिकल्स डाल दोगे कि भैया घोड़ा हमारी घास को ना चरे, ख़त्म ना करे। तो इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हो। तो दो मैंने आपको यहाँ पे trick बता दी, कोई सी भी trick से आप ध्यान रख सकते हैं इसको, ठीक है। तो फटाफट से हम देखो जल्दी जल्दी करेंगे trick सारी, लेकिन सारे हम यहाँ पर कैबिनेट मिनिस्टर को पूरा का पूरा करेंगे। चलो अगला देखो क्या है। नेक्स्ट आता है नितिन जयराम गडकरी। इनके पास दो मिनिस्ट्री है, कौन कौन सी? फर्स्ट है ministry of road transport and highways, यानी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, एंड दूसरी है ministry of micro small and medium enterprises, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय, एमएसएमई जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं। आप देखो याद कैसे करना है, नाम देखो इनका क्या है पहले अच्छे से, नितिन जयराम गडकरी। गडकरी से क्या हो जाएगा? गाड़ी, ठीक है। गडकरी से आपको क्या ध्यान रखना है? गाड़ी। गाड़ी कहाँ पे चलती है? रोड पे चलती है। भाई गाड़ी के लिए तो गाड़ी को हम क्या बोलते हैं? रोड ट्रांसपोर्ट होता है ना, गाड़ी कार जो भी सारी चीज़ें हैं, तो यहाँ से क्या हो गया? रोड ट्रांसपोर्ट। रोड हाईवे वगैरह पे हम लोग अपनी गाड़ी चलाते हैं, तो पूरा वही आप ध्यान रख सकते हैं, रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे। आप देखो, आप अगर अपनी गाड़ी चला के जा रहे हो, आप अपना काम करते हो कोई, चाहे वो छोटा हो, आपका काम लघु हो, मध्यम हो, तो वहाँ पे जाने के लिए आपको गाड़ी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ से आप ध्यान रख सकते हो micro small and medium enterprises, और गाड़ी यानी नितिन जयराम गडकरी। तो कितना देखो आसान हो जाता है थोड़ा सा trick से याद करना। वैसे आपको सारे कैबिनेट मिनिस्टर याद होने चाहिए, लेकिन अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो trick से ध्यान कर सकते हो। चलो फिर आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। क्या है नेक्स्ट? नेक्स्ट देखो हमारे पास नेक्स्ट क्या है, रामविलास पासवान। तो रामविलास पासवान जी के पास कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of consumer affairs, food and public distribution. Hindi में बोले तो उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। अब देखो इसे ध्यान कैसे आपको करना है। देखो रामविलास पासवान, अब पासवान से पकवान ध्यान रख लो, पासवान पकवान, ठीक है। तो पकवान का संबंध किससे होगा? फूड से होगा ऑब्वियसली। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, फूड से हम ध्यान रख सकते हैं, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। चलो इतना भी अगर आपको ध्यान नहीं रह रहा तो एक और चीज़ हम यहाँ पे कर सकते हैं। अगर देखो पासवान में क्या आ रहा है, पास, ठीक है। आपको अगर अपने घर के आस, मतलब आप अगर फूड का डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हो, मान लीजिए आप गरीबों में फूड को बांटना चाहते हो, तो आप अपने आसपास के घरों के आसपास जितने भी जो भाई गरीब हैं उनके पास आप जाके फूड को डिस्ट्रीब्यूट करोगे, तो यहाँ से भी आप ध्यान रख सकते हो फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन। तो पूरा आपको ध्यान आ जाएगा ministry of consumer affairs, food and public distribution. तो दो तरीके मैंने आपको बता दिए, कोई भी तरीके से आप ध्यान कर सकते हैं। चलो फिर नेक्स्ट पे आ जाते हैं बढ़िया से, Nirmala Sitharaman. This lady need no introduction. आपको पता है कि भाई ये बहुत ही ज़्यादा आजकल वैसे भी लाइमलाइट में चल रही हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये काम भी करती हैं। तो चलो इनके पास कौन कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of finance and ministry of corporate affairs, वित्त मंत्रालय इनके पास है और कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय है। वैसे तो आपको ध्यान होना चाहिए इनका, फिर भी एक छोटी सी trick यहाँ पर हम बना ही लेते हैं। तो हम कैसे बनाएं? देखो फाइनेंस का मतलब किससे हो गया भाई? पैसे से हो गया। फाइनेंस का मतलब हम ये पैसों से लगा लेते हैं फाइनेंस। अब जो कॉरपोरेट सेक्टर्स होते हैं हमारे, वहाँ पे फाइनेंस की बहुत ज़रूरत होती है। तो भाई इन दोनों को तो आपने ऐसे रिलेट कर दिया। अब पैसा कैसे आएगा हाथ में? जब मन को साफ रखोगे। भाई जितना भी झूठ से पैसा कमा लो वो पैसा कभी भी आपके हाथ में नहीं रुकेगा, ठीक है, किसी ना किसी दिन चला जाएगा। लेकिन मन साफ होगा, सच्चे मन से पैसा कमाएंगे तो कभी भी आपका वो पैसा जायज़ नहीं जाएगा। तो यहाँ पे आप मन साफ रखने से क्या याद कर सकते हो? निर्मल होना चाहिए आपका मन, साफ होना चाहिए, झूठ फरेब नहीं होना चाहिए। तो यहाँ से आप पैसे से ध्यान रख सकते हो एंड मिनिस्ट्री भी ध्यान हो जाएगी, ministry of finance and ministry of corporate affairs, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। देखो क्या है, बहुत ही अच्छी trick यहाँ पर हम इसके बारे में सीखेंगे। क्या है देखो, रविशंकर प्रसाद। तो साइट में आप सभी की फ़ोटो ज़रूर ध्यान से देखते रहें क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कौन से मिनिस्टर कौन हैं एक्चुअली में, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें रविशंकर प्रसाद जी की, तो इनके पास कौन-कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of law and justice, ministry of communication and ministry of electronics and information technology, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। तीन मंत्रालय इनके पास हैं। अब हम याद कैसे करेंगे? देखो अगर हमें जस्टिस मिलेगा, अगर मान लो आप कोर्ट में गए, आपको न्याय मिल गया, मतलब समझ लो कि भगवान का प्रसाद मिल गया आपको, कि भाई आजकल तो वैसे भी आपको पता है कि इंडिया में न्याय लेना बहुत ही लंबी प्रोसेस होती है, एंड अगर न्याय मिल गया तो हम सच में ही समझते हैं कि हमने गंगा नहा ली, हमें प्रसाद मिल गया। तो ध्यान रखना है कि लॉ एंड जस्टिस से यानी कानून और न्याय मंत्रालय यानी प्रसाद मिल गया, तो रविशंकर प्रसाद। अब जब आप कोर्ट में जाते हो तो जज और जो जितने भी वकील होते हैं या कोई भी गवाह होता है वो आपस में बातचीत तो करते हैं ना वहाँ पे, यानी उनके बीच आपस में क्या होता है, कम्युनिकेशन होता है। यहाँ से आप ध्यान रख सकते हो संचार मंत्रालय। उसके बाद आजकल तो कोविड चल रहा है, कोर्ट भी नहीं खुल रहे। आप जब कोर्ट नहीं खुल रहे तो जितने भी आप अगर मानो केस चल रहे हैं वो कैसे चल रहे हैं, वर्चुअली, यानी आपको उसमें टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, आपको उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हमारे पास तीसरी मिनिस्ट्री कौन सी हो जाएगी, ministry of electronics and information technology, यानी आपको यहाँ पर टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखो तीनों मिनिस्ट्री कितने अच्छे से ध्यान हो गई। तो आपको एक ध्यान रखना है कि भैया लॉ एंड जस्टिस, हमें न्याय मिल गया तो भगवान का प्रसाद मिल गया, इसका मतलब रवि शंकर प्रसाद हो जाएगा इस मिनिस्ट्री के जो हेड है, मतलब कौन ये इसको संभालते हैं। तो इस तरीके से देखो आप आसानी तरीके से सभी चीज़ों को ध्यान कर सकते हो।
नेक्स्ट मिनिस्ट्री देखो क्या है, नरेंद्र सिंह तोमर जी। इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of agriculture and farmers welfare यानी कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय। दूसरी मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ग्रामीण विकास मंत्रालय। और तीसरी मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज यानी पंचायती राज मंत्रालय। तो तीन मिनिस्ट्री हैं इनके पास। अब देखो ध्यान कैसे करना है, मैं दो trick आपको यहाँ से बताऊंगी। पहली trick देखो क्या है, नरेंद्र। जब आप नरेंद्र को ब्रेक करोगे तो इंद्र आ रहा है, नरेंद्र, तो इंद्र से आपको क्या ध्यान रखना, इंद्र भाई बारिश के देवता माने जाते हैं और बारिश की सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसको होती है, फार्मर्स को होती है। भाई उनके लैंड पे अगर कोई भी वो फसल उगा रहे हैं तो बारिश तो चाहिए। तो यहाँ से हम क्या ध्यान रख सकते हैं, एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर। अब एग्रीकल्चर फार्मर्स का संबंध किससे होता है, ग्रामीण इलाकों से होता है, तो यहाँ से रूरल डेवलपमेंट हो गया। और पंचायतें भी कहाँ पे होती हैं, ग्रामीण इलाके में होती है। तो तीनों का संबंध आप यहाँ से एक साथ लगा सकते हो। तो फर्स्ट trick तो ये हो गई। चलो अगर आपको ये trick नहीं याद रख रही तो तोमर तो आपको ध्यान रहेगा। तोमर से आपको क्या ध्यान रखना है, तुअर की दाल जो होती है, अरहर की दाल जिसे हम कहते हैं। तो जो दालें होती है कौन उन्हें उगाता है, किसान उगाता है। तो यहाँ से फार्मर्स हो गया, फार्मर्स गांव में रहते हैं तो यहाँ से रूरल डेवलपमेंट हो गया। एंड गांव में पंचायतें होती हैं तो पंचायती राज हो जाएगा। तो देखो इस तरीके से दो trick मैंने आपको बता दी हैं। आप कोई सी trick भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर अगर आपके पास भी कोई trick है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्या है, थावर सिंह गहलोत। इसके बारे में बहुत अच्छे से ध्यान करेंगे। देखो क्या है, ministry of social justice and empowerment. इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। अब इसे ध्यान कैसे करना है, अब देखो यहाँ पर क्या है, थावर सिंह गहलोत। थावर से ध्यान रखो थप्पड़, ठीक है, थोड़ा सा भी रिलेट कर सकते हो। थावर से ध्यान रखना है थप्पड़। अब देखो भैया हमें थप्पड़ से डर नहीं लगता, सोशल जस्टिस से डर लगता है। थोड़ा सा हमने क्या करा, डायलॉग को चेंज कर दिया। आपने सुना ही होगा पांडे जी का डायलॉग है, थप्पड़ से डर नहीं लगता, प्यार से डर लगता है, सोनाक्षी जी बोलते हैं। बट हमने थोड़ा सा इसको अपनी तरीके से रिलेट कर दिया कि थप्पड़ से डर नहीं लगता, सोशल जस्टिस से डर लगता है। तो सोशल जस्टिस से क्या हो जाएगा, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है। आगे देखो नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट आते हैं हर्षवर्धन। अब हर्षवर्धन के पास कौन कौन सी मिनिस्ट्री है, तो इनके पास है ministry of health and family welfare, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। दूसरी है ministry of science and technology यानी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय। और तीसरी कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस यानी भूविज्ञान मंत्रालय। अब इन तीन मिनिस्ट्री को भाई ध्यान कैसे रखना है, अब देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, हर्ष। हर्ष का मतलब क्या है? खुशी। हमें खुशी कब होगी? जब हमारी फैमिली स्वस्थ रहेगी, हम स्वस्थ रहेंगे, तो हमें बहुत ही ज़्यादा यहाँ से खुशी मिलेगी। तो खुशी से आप क्या ध्यान रख सकते हो? हर्ष, ठीक है। वर्धन से आप या भी ये भी ध्यान रखते हो कि बढ़ना, तो भाई जब आप स्वस्थ रहोगे तभी तो आगे बढ़ोगे, तो वहाँ से आप वर्धन भी लगा सकते हो। अब देखो खाली हम अपनी फैमिली की खुशी क्यों चाहें, हम तो पूरी अर्थ की खुशी चाहेंगे, तो यहाँ से हम क्या लगाएंगे? अर्थ साइंस। और अर्थ हमारी डेवलप कब करेगी, अर्थ बढ़ेगी कब? जब यहाँ पे हम अपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सही से इस्तेमाल करेंगे, तब हमारी अर्थ का जो ग्रोथ है, जो बढ़ना है, वो सही से होगी। तो यहाँ पे बढ़ना से आप वर्धन याद कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया? हर्षवर्धन। इस तरीके से देखो छोटी छोटी ट्रिक्स मैंने बनाई हुई हैं। अगर आपके पास कोई अपनी ट्रिक है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि मैं भी तो जान सकूं आपके दिमाग में कौन-कौन सी ट्रिक्स आती हैं। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो क्या है। नेक्स्ट है सुब्रमण्यम जयशंकर, जिसे हम शॉर्ट में आपको हमने बहुत सुना होगा, एस जयशंकर लिखा हुआ आता है एग्जाम में, और काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में ये रहते हैं, तो आपको इनको पता होगा कि इनके पास मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी विदेश मंत्रालय इनके पास है। अब देखो वैसे तो ध्यान होगा आपको, फिर भी हम छोटी सी ट्रिक यहाँ पे बना लेते हैं। जब आप विदेश मंत्रालय यानी आप विदेशों का काम संभालते हो तो भाई वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा या एक काम, ए, बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत होती है। भाई अपने देश में काम करना तो ईजी होता है, लेकिन बाहर विदेशों के साथ काम करने में थोड़ी बहुत तो हेल्प चाहिए भगवान की दुआओं की भी। तो यहाँ से भगवान का अगर नाम आ रहा है तो जय शंकर, ठीक है। तो और दूसरी ट्रिक देखो आप क्या कर सकते हो कि अगर आप विदेशों में अच्छा काम करते हो तो आपकी वाहवाही होगी, सब लोग आपकी जय जयकार करेंगे। तो इस तरीके से भी आप ध्यान रख सकते हो। तो दो चीज़ें आप ऐसे यहाँ से बना सकते हो। नेक्स्ट देखो क्या है, रमेश पोखरियाल निशंक जी, इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of education. पहले इसका नाम क्या था? एचआरडी यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। लेकिन आपको पता है कि नाम चेंज हो गया है, अब क्या हो गया है? Ministry of education. तो इनके पास है शिक्षा मंत्रालय। अब यहाँ से कोई ट्रिक नहीं है, एंड कोई ट्रिक आपके पास हो तो बता देना। वैसे रमेश पोखरियाल निशंक आप यहाँ से अच्छे से ध्यान रख सकते हो, ठीक है। तो अगर आप ट्रिक भी बनाना चाहो तो पोखरियाल निशंक से बना सकते हो कि भाई अगर आप शिक्षा अच्छे से करोगे तो यहाँ पे आपके नाकामयाब होने के कोई भी निशान नहीं रहेंगे, आप हमेशा कामयाब ही बनोगे, तो निशान नहीं रहेंगे तो निशंक आप कर सकते हो। इस तरीके से आप अपना बना सकते हो। वैसे आपको डायरेक्ट ही होना चाहिए याद। अगला देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट, स्मृति जुबिन ईरानी, इनके बारे में हर किसी को पता है। यहाँ पे इनकी कोई ट्रिक हम नहीं बनाएंगे, लेकिन फिर भी मैं चलो छोटा सा बता ही दूंगी। Ministry of women and child development यानी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, एंड मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स यानी कपड़ा मंत्रालय। अगर आपने स्मृति ईरानी जी की फ़ोटो देखी होंगी तो ये हमेशा साड़ी में नज़र आएंगी और काफ़ी अच्छी अच्छी ये साड़ी पहनती हैं जब भी कहीं भी जाती हैं। इनके ये, अ, जो इनका आप कह लो वेशभूषा होती है, बहुत ही सुंदर साड़ी होती है। तो साड़ी यानी कपड़ा, कपड़ा यानी कपड़ा मंत्रालय। तो यहाँ से आप एक चीज़ ध्यान रख सकते हो और वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट का ध्यान रखना है। स्मृति जुबिन ईरानी, इनके पास दो मंत्रालय हैं। नेक्स्ट देखो अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा जी के पास एक मिनिस्ट्री है, कौन सी? Ministry of tribal affairs. अब भाई इसे कैसे ध्यान करोगे? देखो अर्जुन, आपने सुना होगा अर्जुन के बारे में, महाभारत में थे, उनको तीर चलाने का बहुत ही शौक था और सबसे अच्छे धनुर्धर माने जाते थे अर्जुन। अब अगर हम बात करें ट्राइबल्स की, जो जनजाति होते हैं उनके पास भी एक आ, स्किल होता है तीर चलाने वाला, ठीक है। तो वो स्किल से आप क्या ध्यान रख सकते हो? अर्जुन। और वो स्किल जनजातियों के पास भी होती है, तो यहाँ से ट्राइबल मिनिस्ट्री को आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर जी के पास तीन मिनिस्ट्री है, ministry of environment, forest and climate change, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। सेकंड है इनके पास ministry of information and broadcasting, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। एंड लास्ट है ministry of heavy industries and public enterprises. तो तीन मिनिस्ट्री इनके पास है। अब देखो ध्यान कैसे करना है वो भी जान लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, environment, forest and climate change. भाई आपके पर्यावरण जो भी है, आपके जो भी वन है, उन सभी को प्रकाश की ज़रूरत होती है। भाई अगर पेड़ों को प्रकाश नहीं मिलेगा तो वो अपना भोजन कैसे बनाएंगे? तो उनको क्या चाहिए? प्रकाश चाहिए। और प्रकाश से आप क्या ध्यान रख सकते हो? प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है। तो पहले तो चलो हमें ध्यान हो गई। अब देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। इसे कैसे ध्यान रखें? अगर आपको कोई भी प्रसारण करना है, प्रसारण का मतलब है आप जैसे टीवी वगैरह पे देखते हो, तो टीवी वगैरह पे जब आपको चित्र वगैरह दिखते हैं तो वहाँ पे क्या वो सारा अंधेरा रहता है? अंधेरा तो नहीं रहता ना, अंधेरे में तो कुछ दिखेगा ही नहीं। आपको चीज़ें दिखाने के लिए रोशनी की तो ज़रूरत होगी ना, तो इसका मतलब यहाँ से भी आप प्रकाश लगा सकते हो। And heavy industries and public enterprises से आप क्या ध्यान रखोगे? भाई जितनी भी हैवी हैवी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, ठीक है, और उनके उनको भी क्या चाहिए? उनको भी प्रकाश चाहिए। भाई सभी लोगों को प्रकाश तो चाहिए ही है ना, तो यहाँ से आप हैवी इंडस्ट्री भी याद कर सकते हो। तो ध्यान रहेगा प्रकाश जावड़ेकर जी के पास कितनी मिनिस्ट्री है? तीन मिनिस्ट्री है। अगला देखो क्या है, नेक्स्ट है किरण रिजिजू। किरण रिजिजू के पास कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of youth affairs and युवा। अब इसको याद करें कैसे? भाई सही बात है, देखो किरण, किरण से आप क्या ध्यान रख सकते हो, क्योंकि अब आपके पास एक आशा की किरण होगी। जब भी आप अपने युवाओं को, जो हमारे यूथ हैं, या फिर उनके स्पोर्ट्स को, उनकी स्पोर्ट्स की जो स्किल है, उनकी प्रतिभा है, उनको आगे बढ़ाओगे, तो वहाँ से उन्हें एक आशा की किरण मिलेगी कि हमें भी कोई सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ से आप किरण से क्या ध्यान रख सकते हो? आशा की किरण, और किसके लिए? यूथ के लिए। तो यहाँ से याद हो जाएगा ministry of youth affairs and sports, ठीक है।
अगला पीयूष गोयल जी, सभी को इनके बारे में पता है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इनके पास है एंड, अ, इनके पास ministry of commerce and industry यानी वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, दो मिनिस्ट्री को ये हैं संभालते हैं। अब इसको ध्यान में कैसे करें, देखो पीयूष गोयल जी का शॉर्ट फॉर्म में अगर हम बात करें तो क्या होगा, पीजी। पीजी जब भी आप बाहर रहते हो, मान लो आप अपनी कोचिंग के लिए बाहर जा रही हो, आप वहाँ पे पीजी वगैरह लेते हो रहने के लिए, तो वहाँ पे पीजी लेने के लिए आपको वहाँ पे जाना है। मान लो आप यहाँ पे अपने घर पर दिल्ली आपको जाना है, तो आप कैसे जाओगे, ट्रेन से जाओगे। भाई बस भी पकड़ सकते हो बट ट्रेन ध्यान रखो ना, ट्रेन से अच्छे से यात्रा हो जाती है आसानी से। तो ट्रेन से क्या हो जाएगा, रेल मंत्रालय हो गया। तो पहली बात हम यहाँ से समझ के आ गई। अब अगर हमें अपने, अ, कॉमर्स और इंडस्ट्री वगैरह में कहीं भी हमें अगर जाना है, हम अपनी इंडस्ट्री भी बाहर कहीं खोलना चाहते हैं और अपने काम को हम क्या करना चाहते हैं और बढ़ाना चाहते हैं, तो हम रेल के द्वारा अगर ज़्यादा ट्रैवल करें तो हमें कम, अ, कीमत में हम ज़्यादा ट्रैवल भी कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ध्यान रख सकते हो ministry of commerce and industry, ठीक है। दो मिनिस्ट्री हमें यहाँ से याद हो जाएगी पीयूष गोयल जी की। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, देखो धर्मेंद्र प्रधान। भाई यहाँ पे हम कैसे ध्यान रखेंगे, बहुत ही अच्छी trick यहाँ पर हम ध्यान रखेंगे। देखो क्या, धर्मेंद्र प्रधान जी के पास पहले ध्यान कर लेते हैं कौन सी मिनिस्ट्री है, ministry of petroleum and natural gas यानी पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, और मिनिस्ट्री ऑफ स्टील यानी इस्पात मंत्रालय, दो इनके पास मिनिस्ट्री हैं। अब देखो हमें इसे ध्यान में कैसे करना है। अब देखो पेट्रोलियम क्या होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है, मतलब लिक्विड फॉर्म में होता है ना, तो यहाँ से आप एक तरीके से सॉफ्ट लगा लो। और जो स्टील होता है वो बहुत ही हार्ड होता है। तो धर्मेंद्र जी के अगर हम बात करें तो धर्मेंद्र कभी धर्मेंद्र के दो चाइल्ड कौन-कौन से हैं, एक का नाम क्या है सनी देओल और एक का नाम क्या है बॉबी देओल। तो अगर हम बात करें दोनों की तो जो स-, बॉबी देओल हैं वो तो ज़रा थोड़े सॉफ्ट नेचर की है, भाई उनकी मूवीज़ में थोड़ा सॉफ्ट नेचर दिखाया जाता है। और जो, अ, सनी देओल है वो तो बहुत ही ऐसा दिखाया जाता है पावरफुल एकदम, तो इसका मतलब स्टील की तरह पावरफुल उन्हें दिखाया जाता है। तो इस तरीके से आप ध्यान रख सकती हो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील और मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम। तो हमने इसे सनी देओल और, अ, सनी और, अ, बा-, बॉबी देओल की तरह से याद कर लिया। तो धर्मेंद्र के दोनों बच्चे हैं, तो इस तरीके से आप इसको ध्यान में रख सकते हो। चलो भाई आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट है गिरिराज सिंह, इनके पास मिनिस्ट्री है ministry of animal husbandry, dairying and fisheries, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्रालय। अब इसको कैसे ध्यान रखेंगे, देखो गिरिराज में क्या आ रहा है, गिरी, गिरी मतलब होता है पहाड़। आपने सुना होगा कि किसने पहाड़ को उठाया था, किसने उठाया था बताओ, भगवान श्री कृष्ण ने उठाया था। अब भाई इतना तो सबको पता होगा। तो भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही ज़्यादा क्या पसंद थी, गाय पसंद थी, ग्वाला बोला जाता था उन्हें। तो उनके, उनसे हम क्या याद रख सकते हैं, उनसे हम ध्यान रख सकते हैं पशुपालन। और पशुपालन है तो डेयरी ध्यान रख सकते हैं, और पशुपालन में मत्स्य पालन भी आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको ध्यान में रख सकते हो। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो क्या है।
नेक्स्ट आते हैं हमारे पास मुख्तार अब्बास नकवी। अब भाई इसको कैसे ध्यान रखेंगे, क्योंकि भाई ये तो हमें ऐसे इंपॉर्टेंट तो बहुत जल्दी याद हो जाते हैं, बट डोंट वरी, आपको यहाँ पे मैं सारी ही trick बताने वाली हूँ। देखो क्या है इसकी trick, हम क्या लगाएंगे। सो देखो हम इसे ध्यान में कैसे करेंगे। इनके पास फर्स्ट मिनिस्ट्री कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। अब देखो हमें पता है कि जो माइनॉरिटीज़ होते हैं हम उनका हक नहीं छीन सकते, हम उनके मुंह को नहीं मोड़ सकते हैं माइनॉरिटीज़ का, यानी हम भी उनको बराबर का हक देना चाहिए माइनॉरिटीज़ को। तो यहाँ से मुख से क्या हो जाएगा, माइनॉरिटीज़ हो जाएगा। तो ध्यान रहेगा मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स किसके पास है, मुख्तार अब्बास नकवी जी के पास है। अब देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, प्रहलाद जोशी। प्रहलाद जोशी जी के पास तीन मिनिस्ट्री है। फर्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स यानी संसदीय कार्य मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कोल कोयला मंत्रालय, और तीसरी है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस यानी खान मंत्रालय। अब हम भाई इसको कैसे ध्यान रखेंगे, यहाँ पे नाम क्या है, प्रहलाद। अब ये प्रहलाद जी के बारे में, प्रहलाद के बारे में सबने सुना होगा, होलिका की गोद में बैठ गए थे वो। तो यहाँ पे हम क्या ध्यान रखेंगे कि प्रहलाद जी पार्लियामेंट्री में जाके बैठ गए, तो पार्लियामेंट में जाके बैठ गए तो पार्लियामेंट्री अफेयर्स। अब आग को भाई प्रहलाद बैठे थे होलिका में, तो होल वहाँ पे आग लगाई गई थी। आग के लिए हम क्या याद रखेंगे, कोयला, ठीक है। कोयला से भी हम क्या कर सकते हैं, आग को लगा सकते हैं। कोयला मिलता कहाँ पे, खान में मिलता है। तो यहाँ से क्या हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस। तो देखो इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट आप करोगे ना तो यहाँ पे आप cabinet ministers को कभी भूलोगे ही नहीं ज़िंदगी में। ये मेरी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी, इस वीडियो को बस कंप्लीट देख लेना। नेक्स्ट हमारे पास देखो क्या है, महेंद्र नाथ पांडे। महेंद्र नाथ पांडे जी के पास मिनिस्ट्री है ministry of skill development and entrepreneurship यानी कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। अब इसे कैसे ध्यान रखेंगे, आपने महेंद्र बाहुबली की मूवी तो सभी ने देखी होगी, पूरा नाम उनका क्या था, महेंद्र बाहुबली। अब उनके पास इतनी सारी स्किल्स थी, वो लड़ाई अच्छे से कर लेते थे, ठीक है, अगर कोई भी काम होता था वो वो फटाफट से कर लेते, उनके पास बहुत सारी स्किल्स थी। तो स्किल से आप क्या ध्यान रखोगे, स्किल डेवलपमेंट। और स्किल डेवलपमेंट अगर आपका अच्छा होगा तो आप वहाँ पे अपने एंटरप्रेन्योरशिप को और भी ज़्यादा अच्छे से कर सकते हो। तो ऐसे आप इसको ध्यान में रख सकते हो महेंद्र नाथ पांडे जी को। आगे देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, गजेंद्र सिंह शेखावत। इनके पास है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति मंत्रालय। आप कैसे ध्यान रखोगे इसको, देखो गजेंद्र, गज किसे बोला जाता है, हाथी को, ठीक है। यहाँ से सिर्फ आपको क्या उठाना है, गज। गज हाथी को बोला जाता है और हाथी अपनी सूंड में क्या भरता है, पानी भरता है। तो पानी से क्या हो जाएगा, जल शक्ति मंत्रालय हो जाएगा। देखो कितने आसानी से हम चीज़ों को समझ सकते हैं। तो जितने भी cabinet ministers थे, आप अगर देखो तो हमने छोटी छोटी स्टोरीज रिलेट कर ली, किसी से क्या रिलेट कर लिया, इस तरीके से आप अपनी भी बना सकते हो ट्रिक्स।
तो आज हमने trick पढ़ी cabinet ministers की। मैं आपको सीएम और गवर्नर की भी trick से अच्छे से समझा दूंगी, क्योंकि आपको बहुत प्रॉब्लम होती है सीएम और गवर्नर याद करने में। तो इसके भी हम trick बनाएंगे और जल्दी ही वो वीडियो भी आपको अपलोड कर दी जाएगी। तो चलिए फिर, I hope so video अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक करने में कंजूसी ना करें, शेयर करें इसे सभी के साथ कि यहाँ से आप trick से ध्यान कर सकते हो। And also subscribe my channel. So thank you. Like, share the video and do not forget to subscribe my channel. Thank you for watching this video.